वेलकम दोस्तों स्वागत आपका एक बार फिर से तो उत्राखंड अधिनस्त सेवा चाहिनायोग यानि कि UK SSSC ने एक यहां पर क्लियर किया है आप लोगों के लिए OBC सर्टिफिकेट को लेकर के जैसे आप डोकुमेंटर वेरिफिकेशन में जाते हैं तो बार बार आप लोग इसमां हमको बाहर कर देंगे तो यह सारी चीजें जो है अभी क्लियर कर दी गई हैं आपको बता देता हूँ दोस्तों आयोग का कहना है कि आयोग द्वारा जारी किये जारे विभिने चैनों में जब डोकुमेंटर वेरिफिकेशन होता है तो उस दौरान ऐसी इस्थिती आ अगर यहां पर OBC की बाद हो रही है OBC इन्होंने बताया है तो इसको पहले समझ लेते हैं फिर उसके बाद में बाकी की चीजें आपको समझा दोगा प्रारंब में ऐसी इस्थिती आने पर कुछ मामलूमा आयोग द्वारा संबंदी जिला प्रशाशन से इस्पस्टी करण लेकिन सही इस्पस्टी करण नहीं आने के बाद आयोग द्वारा बैठाक में इस मामले को रखकर व्यापक विचार में मर सकिया गया जब पहले-पहले ऐसे मामले आयो बीसी से सर्ट्फिकेट से संबंदी तो विभागों से मतलब जिला प्रशाशन से इसके बारे में इस् इसके बाद अबर में विचार विमर से किया है तो अब यहाँ पर एक ही चीज निकल के आई है आयोग अपने विज्ञापन में ये इस्पस्ट करता है कि आयोग को आविदन की अंतिम तिथी तेको वीसी प्रमान पत्र साइथ सभी प्रमान पत्रों के वैध प्रमान पत्र धारित करना आवश्यक है यानि कि जब आप फॉर्म भरते मान लिजे 20 मार्च को कोई फॉर्म निकला और उसके भरने की अंतिम तिथी जो थी वो थी 20 अपरेल एक महने का समय आपको मान लिजे मिल गया तो आपका जो डॉक्युमेंट है वो लास्ट डेट तक वैलिड होना चाहिए जिस दिन आपकी फॉर्म भरने की अंतिम तिरी थी उस दिन तक वैलिड होना चाहिए यानि कि 20 अपरेल तक आपका सर्टिफिकर जो है वैलिड होना चाहिए मान लिजे उसके बाद एक्सपायर भी हो जाता है 20 को उसकी डेट है और मान लिजे 25 तारिक को आपका एक सभी अ ρत्यों के लिए समान नीथी का पालन आवश्यक है अता भविश्य में सभी अभर्ति को निढ़्धारे तीथी तक दवेद या वैलिट प्रमान पत्र होना आवश्यक अन्यथा समयक प्रमान पत्र धारित नहोने पर ऐसे अभर्तिका अभ्यार्त निरश्त किआ जा सक आप लोगों तक यह information पहुज़ भी कही होगी हमारे द्वारा नहीं दी गए थे इसलिए हमने शोजा कि आपको कुछ चीजों से अवगत करा दिया जाए तो दोस्तों यही आपको बताना था तो दोक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फिर वैलिरिटी से समंधित चीज़ें आपको समझ में आगी होंगी मुझे उमीद है नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे तब तक के लिए धेर सारी शुक्काम नाय धन्यवाद जैहिंद